थिज्टो आपका स्वाकता आजक्त और एक इस वीदियो में हम बात करने वाले हैं पॉर्न के बारे में द Jahres olan और इंडिया मं पैन हो चुका थो ऐसे मैं आपको पता होना चाहिए की पॉर्ण आखिर इंडिया में क्यों बैन हुआ है इसके पीछे का कारण क्या है और क्या ये कदम सही है या नहीं है अगे जंदे इस वीडियो में ज्यादा टाइम वेश्ट ने करते हैं चलिए स्टार्ड करते हैं स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दू क्योंकि अभी सिर्फ फॉर सिर्फ जियो जो है अब इतना बड़ा सेक्टर बन चुका है इंडिया के अंदर मतलब इतना अच्छा स्पीड देता है जियो काफे सारे लोग जियो को प्रैफर करते हैं किसी भी नेट्वर्क के कंपेर में चैनल आइडिया हो बड़ा फोन हो यहां पर लगबग गिए बनाओं यह को हडकी इनसान के पास सिक्हुंकार्वालेवाइस हर घर में तो एक जियो का सिम कार्ड है आज के चाइन पर जिस घर में नहीं किया है लग बग इंडिया के अभी आठ सो के सम्थिंग वेबसाइट को बैंड कर दिया गया है और ऐसे में जो आठ सो से सम्थिंग वेबसाइट की गई है तो यहां पर कुछ वेबसाइट दो लीगल थी जिनके अंदर पॉर्नोग्राफी का जो कंटेंट था वो नहीं था तो उनको अलाव कर दिया फिर से इंडिया के अंदर फिर से अपना बिजनस चालू कर सकते हैं इंडिया में मतलब तो ऐसे में सबसे बढ़ाई बात यह थी तो आठ सो के लग बढ़ जो वेबसाइट सी वह बैंड कर दी थी यहां पर कुछ वेबसा गया मैं यहां पर आपको स्पेसिफिक नहीं बता हूँ किसी में वेबसाइट के बारे में लेकिन जो लगभग जो इसली तरीके से वेबसाइट को हर इंसान गूगल पर सर्थ करके पॉर्नोग्राफिक बोगया तो यहां पर निकाल ले था था ता उस तरह से आप बिलकुल कंटेंट हैं वो सभी बैंक कर दी जाएंगे पूरी तरीके से तो मतलब की ठीक है मतलब चाइना की तरह बन रहे हैं इंडिया भी मतलब चाइना मैं आपको पता हूँ गूगल की सर्विस को एकसस नहीं किया जाता है तो ऐसे में चाइना ने इसलिए कदम उठाया था कि था था कि यहां पर जो हम इसको मुण है यूटूब है ऐसी वैबसाइट को बैं कर दिया जाए ताकि जो बनी रहे और चाइना की जो बाते हैं वह बिलकुल सेफ रहे चाइना के अनदर धर गूंते रहे तो ऐसा नहीं कि चाइना के लोग यूज्स नहीं करते हैं यूटूब बहुत सारी चीज़े होती है मैं उनके बारें बात नहीं करूंगा मैं सब यहीं बताना था तो चाइना ने जिस अपनी प्राइवेसी को लेकर की कदम उठाया था उसी तरह से इंडिया ने भी अभी पॉन को बैं कर दिया गया है इंडिया के अंदर तो ऐसे में सर्फ उसे ज ज्यूदा अच्छा है कुछ लोगों के लिए उस we laugh की है आपको क्यां लगता है कि यह सही यह नहीं है जहां तक मेरा मानना है काफी हदटख थीख द्रत भी है जिसके हर आडमी कैं अपने प्यंट भी होता है तो ऐसे में गलत इसलिए है कि यां बतल समाटफ Season 2 स्ना फॉन गया जब सिच्ची हो है तो इंटरेट इतना सस्ता हो गया है कि हर कोई अपने स्माटफोन में निकाल लेता है और देखता रहता है तो मतलब बच्चों के दिमाख में जो असर जाता है वो बिल्कुल ही मतलब डिफरेंट टाइप का होता है और ऐसे में गलत चीजों के जो प् बैन हो जाए तो काफे अच्छा रहे साफ सुतरा रहे इंडिया दोगों का मैंड अच्छा रहे काफे अच्छी चीजे हैं यह वाली लेकिन एक पॉइंट व्यू से देखा जाए कि यह चीजे गलत है क्योंकि 18 प्रस के जो बच्चे है उनको यह नोलिज होनी चाहिए बट यह फिर भी जो 18 प्रस के बच्चे हैं वह अपना अपनों पॉइंट इवी होता है मैं इसके बारे में ज्यादा देल नहीं करूगा जादा देल में नहीं बता हुगा तैसे में आप बताव क्या लगता है कि जो पॉर्नोग्राफी जो इंडिया में बंद की लिए है आपको यह अची लगियो तो लाइक कर दो अच्छी बादे यार पॉर्न बैन हो जायता मतलर कही ना कही गलत हुगे देखते हैं आपको विताव को क्या विचार है एंड मिलते हैं नेक्स वीडियो में थैंक्स वोचिंग अबरेस्टी जाहन्त